भास्पा परवक्ता दीपक शर्मा ने केंद्री वजट को एतिहासी करार दिया है। उनने कहा कि जिस पार्टी के मुख्या मंत्री रहते पांच साल से जमानत पर हैं और जिसके पार्टी अधिक्ष खन और माफिया से मिली भगत के संगीन आरोपों से गीरे हूँ वह व्यक्ती भास्पा पर भिस्टाचार के अरोप लगाए तो यहास्ते प्रद ब्यान होगा। उनने कहा कि कॉंग्रस प्रदीस अधिक्ष सुक्विंदर सिंग सुक्खु द्वारा मुख्या मंत्री जैराम सरकार को भिस्टाचार में डूबी सरकार कहने पर प्रतिक्रिया दे रहे थे। सुक्खु पहले अपने और बिरवदर सिंग के बारे में बात करे जो की जमानत पर हैं। इंडिया हो या शहरी करण की बात हो या आधार बूद सनचना स्थापित करने की बात हो। सबसे बड़ी बात कि किसानों को उनकी मूल भूद सुविधाएं जो चाहिएं उनको क्या-क्या चीज़ें चाहिएं उनके ओपर एक ऐसा इतिहासिक बजट इस बार पेश किया है जिसकी जितनी सरहना की जाए कम है निसंदे ये हिंदोस्तान को पूरे विश्यो में जो है वो विश्यो गुरू बनने की और अग्रसर करने वाला बजट जो है इसको कहा जा सकता है जितनी सरवांगिन विकास की योजनाएं इस बजट में है हमारा ऐसा सोचना है ना भूतो जिदा कैसे मिले आम जन का जीवन स्तर कैसे सुधरे और हिंदोस्तान जो है पुर्वे विश्य में आगे कैसे बढ़े उसकी जलक इस बजट से मिलती है। गैर परमपरग उर्जा जिसे कहते हैं नौन कन्वेंशनल एनर्जी उसकी बात हो सौरूर्जा की बात हो या किसानों की बात हो या खासकर रेलवे की बात हो उस रेलवे के ऊपर जो हमीरपूर तक रेल पंचाने की बात हो उन सब विश्यां के ऊपर ये सरकार पहले से ही जो ह वो बड़ी गंभीरता के साथ पग उठा चुकी है और इस बजट में भी इन सब चीजों के लिए अपार धन रखा गया है ताकि यह उजनाए समय से पूरी हो बलकि जो टार्गेट फिक्स किया है कोशिश यही है कि उससे पहले इन सब को पूरा किया जा सके